चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं पालक और मटर की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी, जो सर्दियों के लिए बहुत ही बढ़िया लगती है। अगर आपने इसे एक बार बना लिया ना तो उंगलियाँ चाट चाट कर खाएँगे। जो पालक नहीं खाते हैं वो भी शौक से खाएँगे। तो चलिए फिर देर किस बात की, बनाते हैं। लहसुनी पालक मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लगभग डेढ़ सौ ग्राम पालक के पत्ते लिए हैं। तो एकदम ताज़ी फ्रेश पालक लेनी है आपको। पालक को मैंने अच्छे से धो लिया है और यहाँ पर मैंने एक कटोरी ताज़ी हरी मटर ली है, साथ ही साथ एक बड़ी सी गांठ लहसुन की ली है। लहसुन इस रेसिपी में थोड़ा ज़्यादा जाएगा क्योंकि आज हम बना रहे हैं लहसुनी मटर पालक। तो ये देखिए, एक बर्तन में हमने रखा लगभग एक लीटर की जितना पानी गर्म होने के लिए। पानी में बॉयल आ गया, हमने इसमें पालक ऐड कर ली और बस तेज़ उबलते हुए पानी में हमें इसे दो मिनट तक इसी तरीके से उबलने देना है, जिससे कि पालक अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। दो मिनट हो गए हैं, हम गैस बंद कर देंगे और तुरंत ही हम पालक को इस तरह से एक छलनी में निकाल लेंगे और निकालने के बाद हमें इसे ठंडे पानी से धो लेना है। तो एकदम से ठंडा पानी डाल दीजिए, जिससे क्या होगा कि जो पालक का कलर है वो अच्छा ग्रीन रहेगा। अब एक कढ़ाई में डालेंगे तीन चार चम्मच तेल। तेल गरम हो जाएगा, एक चम्मच जीरा डाल देंगे, साथ ही साथ दो चुटकी हींग डालेंगे। जीरा भुन जाएगा, हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का एकदम बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को हम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि प्याज का कलर हल्का गुलाबी नहीं हो जाता। तो प्याज भुन गई है। अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का दरदरा कटा हुआ पेस्ट और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से भुन गया है। चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर और चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है तो आप ज़रूर डालिएगा। मसालों को एकदम धीमी आंच में 10 से 15 सेकंड तक भूनेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे दो टमाटर का पेस्ट और अब हम टमाटर को अच्छे से पकाएंगे। टमाटर जो हैं वो जल्दी कुक हो जाएं तो हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। और इधर हमने पालक को ठंडे पानी से धो लिया है और अब हम पालक को दरदरा पीसेंगे। ध्यान रखिए हमें इसे बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसेंगे। इधर हमारे जो टमाटर है वो भी भुन रहे हैं। इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। तो यहाँ पर मैंने एक छोटी कटोरी मटर, ताज़ी हरी मटर डाली है। आप फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। और मटर को भी हम साथ में भून लेंगे तो मटर भी भुन जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि मसाला कितने बढ़िया से भुन चुका है, ऑयल भी सेपरेट होने लगा है।
तो इसी तरह से आपको भूनना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे ये पालक। ध्यान रखिएगा, पालक को आपको थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है, बहुत ज़्यादा एकदम फाइन पेस्ट नहीं तैयार करना है। तो बस हम सिर्फ इसमें पालक का पेस्ट डालेंगे, पानी नहीं डालेंगे अभी, जिससे कि हमारी जो पालक का पेस्ट है वो भी बढ़िया से भुन जाएगा। तो बस इसी तरह से इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट तक पालक को हाई फ्लेम में अच्छे से भून लीजिए। पालक अच्छे से भुन चुकी है, अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो आधा कप पानी मैंने इसमें और डाला है। ये जो सब्जी होगी इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक ही रहती है, तो नमक थोड़ा सा और डाल देंगे या फिर नमक स्वाद के अनुसार डालें। मिला देंगे अच्छे से। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर, जो कि इसे खटास देगा थोड़ी सी। आप चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह गैस बंद करने के बाद नींबू का रस भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हम इसमें तीखी वाली लाल मिर्च डालेंगे, जिससे कि ये अच्छा तीखा चटपटा बनेगा। बस थोड़ा सा डाल देंगे गरम मसाला, तो लगभग चौथाई छोटी चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाला है। मिला देंगे अच्छे से और ये अब पूरी तरह से बढ़िया से कुक हो चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे और कंसिस्टेंसी आप इसकी देख पा रहे होंगे, कुछ इसी तरीके का रखना है। अब हम इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। तो एक तड़का पैन में डाला हमने एक बड़ा चम्मच देसी घी। घी गर्म हो गया, हमने इसमें डाल दिया सात से आठ कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन, और लहसुन को हम सुनहरा होने तक भूनेंगे। साथ ही साथ चुटकी भर हींग डाल देंगे। फिर हमारे ये जो तड़का है वो हम पालक और मटर की सब्जी में डाल देंगे और दो मिनट के लिए ऐसे ढक के छोड़ देंगे ताकि लहसुन का बढ़िया सा फ्लेवर इसमें आ जाए। तो आप देख सकते हैं सब्जी हमारी देखने में कितनी शानदार लग रही है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार इस सब्जी को बना लिया तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे, ये आपकी फेवरेट हो जाएगी। तो आप एक बार इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हमारी ये गर्मा-गर्म सब्जी बनके तैयार है, इसे हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। गर्मा-गर्म रोटी या चावल के साथ खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी कैसी लगी मुझे फीडबैक में भी ज़रूर बताइएगा।